एक मासुम बच्चे दा जनम होय है, नंगा है, पर इस दी नगंता देज नंगेज पणा नहीं है, इस दा नंगा शरीर लोग दी परदर्शनी नहीं कर रहे हैं, इस दा नंगा शरीर वाशना दी परदर्शनी नहीं कर रहा ज़द के कईयां दे ढखे होई शरीर भी परदर्शनी कर देने गंद गीते चद्दर पाई है चद्दर दे चौँवी बदबो बार आ गई है चद्दर दे चौँवी गंद बार आ गई है तो ए दौर ए समा इसनो गुर्णानिक देवजी महाराज कहने न कलाल और इस शब्द उचारन कर रहे ने मर्दानें दे प्रती मर्दानें दे सामने इस युग दी नगन ता सद्द गुर्ण पेश कर रहे हैं अलांके युग ने अपने आपनों डखे है बहुत डखे है बड़ा डखे है एक जवाना ते ऐसा भी सड़े देश देच लंगे है कि असी धार्मक पुर्शादियां मूर् अगन मूर्तियां बनाईयां और बड़े-बड़े साधुआँ दे टोले वी चले नांगे साधू नंगे साधू साधू होन दी पैचान नंगा है एदेकुल धकन वास्ते कुछ भी नए धकन वास्ते कुछ नहीं इस दय मतलब निक ये एदेकुल कपडे नहीं नहीं ऐसी को गंदगी इस दे को नहीं जिसनों इठके फुल नंगे इठी करें देने पर जैसे जैसे मनुकदे छिद्धर वद्दे गए जखम वद्दे गए पटियां भी वद्दियां गईया और ज़िद सारा ही सरीर जखमी हो गया तो सारा सरीर पटियां नाल पा रगया कपड़े नहीं पैने होए जखमां देते पटियां बनी होए याने हकीकत एह है हमा तन दागदार सुदम पुमबा कुजा कुजाने हम ये सुफी संद कहिंद है रौम रौम जखमी है किथे किथे मैं पुमबा रखा ते पटि बना ते जिमें पटियां इतनीयां बना रौम रौम देते ते पटियां ते मेरा लिवास बन जानगिया पटियां मेरा पहरावा बन जानगिया गुना नू ढकन लई जो कपड़े पैने उख कपड़े लिवास बन गए, उख कपड़े फैशन बन गए, उख कपड़े समाज दा अंग बन गए, परना गुरुनानिक देव जी माराज के निने ए ऐसास पशुमाच नहीं पैदा होया, विसमाद नांगें फिरे जानता। माराज के निन में ते बिसमाद हो जाना, पशुम नंगें घुम रहने, इना दी नगंता लोव दी परदर्शनी नहीं कर दी, इना दी नगंता अंकार दी परदर्शनी नहीं कर दी, इना दी नगंता वाशना दी परदर्शनी नहीं कर दी, मनुख तादे आज काल देच मनुख जद निर्दोष सी इतना ही निर्दोष जैसे के पशूते पक्षी ने कपड़ियां दी लोडने सी दोष वद्दे गए कपड़े वद्दे गए सहजे सहजे समाज़दा हिस्सा बन गए कपड़े जो कपड़े पेहन ररे है बले मानस है निर्दोष है उन नंगा दोषी के लाण लगते है इस वास्ते दोषी मनुख नोवसी कह देनिया बड़ा नंगा मनुख है इते बड़ा नंगा है कमाल दी गल एक दौर ऐसा लंगया इते बहुत गुनागार है, सब कुछ ढखके रखे, टके होया है, परिभाशा बदल गई, इते बहुत नंग है, वकत दा तकाजा, समें दा प्रभावर। तो इस शबद धन गुरुनानिक देजी महराज ने, मरदाने दे प्रती उचारन कीता है, कल कल वाली, काम मद, मनवा पेवन हार्ष। एक कल आम पर चलता है, शराब और कबाब, कबाब नल शराब जोड़ गई, शराब नल कबाब जोड़ गया, ऐसा क्यों? शराब और हलवा इंच नहीं कहेंदे, शराब और मिठाई ऐसा नहीं कहेंदे, शराब और रोटी ऐसा नहीं कहेंदे, शराब और अंब ऐसा नहीं कह दे शराब और कबाब, लगदा कुछ जरूर चोली दामनदा साथ है, अगर साथ ना होंदा तो इस तरह भी कहा जा सकते शराब और अदुद, शराब और दही, शराब और घी, ऐसा नहीं कहन दे, जदके सारियां चीज़ां खानवाली हैं, शराब और कबाब, कबाब नो शराब चाही दिये, शराबी नो कबाब चाही दिये, इना दोहां दा, चोली दामन दा साथ है, और धन गुरुन आनिक देव जी माराज ऐसे रहवरी पुर्ष ने, शराब दी गल कर रहेने, कबाब दी गल कर रहेने, खाने कबाब जरूर खा, पर जिस तना दा धंग मैं तेनू बनान दा दस्दा कबाब ओ खा, शराब पी नहीं है, जरूर पी, पर जिड़ी मैं बनान दा धंग तेनू दस्दा हूं, ओ पी, बन शराबी, बन कबाबी, ऐसा शराबी, ऐसा कबाबी, कि परमात्मा भी तेनू सीने ना लान ते मजबूर हो जाए, किसे वकत सत संग नू मैं खाना कहा जांदे आसी, अज ते, खेड़ी कुछ और होगी, सिर्सला कुछ और होगया, धन गुरू नान देव जी महराज केंदेने, ए युग कलाल है, अगर एक कलाल है, तो इस दे कुल शराब केड़ी है, कल कल वाली काम मद, इस दे कुल काम दी शराब है, तुम कहियत हो जगत गुरू स्वामी, हम कहियत कल जुग के कामी, धन भगत रवदास जी महराज, हे प्रभू, तुम जगद्दा स्वामी, असीस युग दे कामी, तो ताल मिल किस तना बैठ है, एक दावर ऐसा भी लंगे है, हर पासे धर्म दी परदर्शने सी, धर्म दी नुमाईश सी, बारों भी डुल डुल के धर्म तैंदा सी, गल देच माला है, हत्थाच माला है, घर देच माला लटकियां यहने, गरंथ पए ने, तमाम धार्मक साजो समान नाल घर सजे वे ने, और घर देच भी जाके ऐसा पता चल्दा सी, जैसे मंदर है, धर्म शाल है, दौर बदले है, घर देच बार बन गई, करदेच बहुतलां आ गई यह, करदेच वेश्याले बन गए, हैरानगी दी गल, पहले घर मंदर सन, घर मधरम साल सन, हुनते बहुते धरम साले भी किसे हद तक मैखा नहीं ने, बरश्चा चार दे अड़े ने, दौरा चार दे अड़े ने, दौर बदले है, समेना प्रवाओ, माराज के इने कलाल है, ए युग, और ए बनारे है काम दी शराओ, ज्यादा चर्चा इसे दिये है, ज्यादा एही देखिया जा रहे है, टीवी ते, अखबारां देच, इस्तियारां देच, तरह तरह दे मैगजिन, तरह तरह दे गंदे नावल, जिन स्यादनाल भरियां या कहाणियां, हर पासों उजागर काम दी परदर्शने, काम दी नुमाईश, आखिर मनुख को जो कुछ होएगा, उसे दी परदर्शनी करेगा, आखिर मनुख को जो कुछ है उही बार प्रगट करेगा, काम ही है, काम, जीवन दे एक वक्ती लोड हो सकता है, काम जीवन नहीं हो सकता है लोड कते ही जीवन नहीं हो दी इसनों जिस आलमाना धांगनाल धन गुरु अरजन देव जी महराज ने ब्यान कीता है आप दे सामने रखा पंकज फाते पंक महामद गुंधिया अंग संग उरजाय बिसरते सुम्थिया पंकज, पंक कहने ने चिकड नों पंकज, पंक देचों जमया, चिकड देचों पैदा होया, पंकज पंक ने जनम देता है, चिकड ने जनम देता है, पंक अजनी, तो चिकड किसनो जनम देंदा है, चिकड एक चोटी दे फुल नो जनम देंदा है, जिसनो कमल केंदेने, जिसनो सोरब केंदेने, जिसनो कंज केंदेने, जिनो पदम केंदेने, जिनो सारंग केंदेने, जिसनो ब अगर कोई धार्मक मनुख है तो कह देता जान दै ते कमल दी तरह भारत दे मंद्रा दे गुंबद कमल ने बोध भिक्षु जद स्वेरे स्वेरे भिक्षा लई चल देने हद दिच कमल दी पंकड़ी लेके ताके ऐसास रे विचर रहां बजार दिच कलियां दिच कमल दी तरह रहां दुबणा भी नहीं भिजणा भी नहीं महराज करने पंकज फाते पंक जो पंक तो जमया सी चिकड़ तो जमया सी महराज करने चिकड़ी की फसके रह गया पंकज फाते पंक पंक ते फसके रह गया कदी ऐसा होंदा, सुरोगर दा पाणी सुकन लग पेंदा, ति बार दे जल जरने जो इस विच आरे सन, वो अवरुद हो जान देने, रुक जान देना, पाणी नीमा होंड लग पेंदा, और इतना नीमा कि चिकर दिखाई देन लग पेंदा, और ओ कमल जो बहुत उपर उठे वाया सी, चिकर दे नेडे चला गय, पाणी दे आसरे के, बहुत उच्चा उठे आ सी, बहुत उच्चा उठे आ सी, नीमा चला गय, थले चला गय, लेकन अचानक जोर दी बारश होगी, पासें दा जल जरना जरनेयां दा रूप धारन कर स्रोवर दी तरफ आया और स्रोवर बड़ी तेजी नाल भरन लगते हैं जितनी तेजी नाल पानी उच्चा हो रहे है इतनी तेजी नाल कमल उठना सके हैं जितनी गती नाल पानी उपर उठ रहे है एक गती कमल अपनी बनाना सके हो या कि पानी उपर चला गया कमल थल्ले चला गया चिक्कड तो जमया फिर चिक्कड देज फास गया पंक जफाते पंक महामद गुंफिया अंग संग और जाय बिसरते सुंफिया ऐसा चिक्कड देज उल्जे है अपनी सुगंद ही बुल गया अपना सुअपनी पोल गया चिक्कड तो जमया से उन अपने आपनों चिक्कड ही समझ बैठा जनम काम तो है अगर जीवन भी काम बन जाए तो चिक्कड तो जमया ये कमल चिक्कड विचलीन हो गया चिक्कड चिक्कड ही बन के रे गया चिक्कड कमल नहीं हो सक्या काम राम हो जाए तो चिक्कड कमल बन गया काम सिर्फ काम ही रह जाए तो कमल चिक्कड देश फसके रह गया ए उदारन बड़ा सुन्दर धन गुरु अर्जन देव जी महराज ने दिता है काम तो जम्याए ए जीव काम दे चीफ फसके रह गया चारों पासे अजनाटक फिलमा मैगजिन इस्तियारी दुनिया अखबारी दुनिया टीवी दी दुनिया रेडियो दी दुनिया समाज़क दुनिया राजनाटक दुनिया हता के धार्मक दुनिया भी काम दी नमाइश तो बिना होर कुछ रह नहीं गई चारों पासे इस दी परदर्श नहीं कारण इजड़ा युग है एक कलाल है है ये दे कुल शराब ये ही शराब है मनुखानों किसे होर सरूर दा पता ही नहीं किसे होर नशे दा पता ही नहीं दुनिया दे सारे नशे भी काम दे अले दौले मडला रहने और काम पर बल नशा जिस दे मनुख बेसुर्प मनुख बेहोश इगल वक्री है कि इतना खुल के इस विशे ते इतना बोलेया नहीं गया लिखेया नहीं गया और जद किसे ने कुछ लिखेया है तो उस गरंथ नो धरम गरंथ नहीं आखिया गया जद कोई बोले है तो उन्हा बोलानो धारमक बोलने ही आखिया हद होगी जिस तो जीवन जमेया है उस मन्दे बोल इनो एक पासे रख दिये धरम दा इसा ना मनी है तो फिर एते इंजोईजी में कह दी ये जनम ही नहीं होया ये जित्थों जनम होया ये इसनों मन दे ही नहीं जीवन उदों सफल हो जानदा है ये जम्मे काम देचां ये लीन होवे राम देच ये तरह सफल हो जानदी है चिक्कड तो जमे हैं पर चिक्कड ते पाणी दोहां तो उच्चा उठे काम तो जमे हैं पर एक काम ते पदारफां दोहां तो उच्चा उठे पाणी तो भी उच्चा उठे कई दफा जोरनाल वदेया या पाणी भी डुपो के रख देंदा है उपर ने उठन देंदा अचानक धनवान हो गया है अचानक सता मिल गई है प्रवता मिल गई है बड़ी तेजी देन आले धन संपदा आई है नहीं सभाल सके है गर्क हो गया डुब गया आश्ता आश्ता जद स्रोवर देच पानी तेंदा है आश्ता आश्ता फुल भी उपर उठदा रहेंदा है पर विरले कोई फुल ने ऐसे जो तीबर गती देच अपने आपनों तीबर गती च उठा सकना पानी दा वेक बड़ा तीबर हो वे बड़े तीबर ता देनाल पानी वद्दा जा रहे है उच्छा हो रहे है और इसे तीबरता देनालों अपने आपने उच्छा कर सके कठन हो जानदा है ओखा हो जानदा है काम में ही एक शराव है जो एक कलाल अपनी दुकान ते सजा के बैठा है वेच रहे है, पी रहे है, पिला रहे है